इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई side effect होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. AC पारा 100 mg, 325 mg tablet एक दर्ड निवारक दवा है. इसका इस्तेमाल rheumatoid arthritis, ankyloginx spondylitis और osteoarthritis जैसी स्थितियों में दर्ड और सूजन को कम करने के लिए किया जाता है. इसका इस्तेमाल manspatio में दर्ड, पीठ दर्ड, दात दर्ड या कान और गले में दर्ड से राहत देने के लिए भी किया जा सकता है. AC पारा 100 mg, 325 mg tablet को भोजन के साथ या भोजन के बिना लिया जाना चाहिए. आपको इसे नियमित रूप से अपने डॉक्टर द्वारा सलाह के अनुसार लेना चाहिए. आपके दर्ड के लेवल और आपकी जरूरतों के अनुसार आपका डॉक्टर आपकी डोज और डोज के बीच समय के अंतर को बदल सकता है. डॉक्टर द्वारा बताए गए डोस से अधिक मात्रा में या अधिक समय के लिए इसका इस्तेमाल न करें इस दवा के कुछ सामाने साइड इफेक्ट में मिचली आना, उल्टी, पेट दर्द, भूक में कमी, सीने में जलन और डायरिया यानी की दस्त शामिल है अगर इनमें से किसी भी साइड इफेक्ट से आप परेशान है या समय के साथ वो ठीक नहीं होते हैं, तो आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए आपको वेकल्पिक दवा देकर या डोज को एज़स्ट करके आपका डॉक्टर इनसाइड इफेक्ट को कम करने के या उनकी रोक्थाम के तरीकों से आपकी मदद कर सकता है हो सकता है यह दवा हर किसी के लिए उचित नहो इसे लेने से पहले अगर आपको दिल, किड्नी, लिवर से संबंधित कोई समस्या है या पेट के अलसर हैं तो अपने डॉक्टर को इसके बारे में बताएं यह सुनिश्चित करने के लिए कि यह आपके लिए सुरक्षित है अपने डॉक्टर को अन्य सभी दवाओं के बारे में बताएं जो आप ले रहे हैं गर्भवती और स्तनपान कराने वाली माताओं को इस दवा का इस्तिमाल करने से पहले अपने डॉक्टरों से परामर्श करना चाहिए विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद